नमस्कार दोस्तों, स्वास्थ्य और सौंदर्य चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बगल के बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहे।
स्वास्थ्य और सौंदर्य।
यूँ तो प्रकृति ने स्वयं ही नारी को सुंदरता प्रदान कर रखी है, फिर भी नारी अपनी सुंदरता को और भी निखारने का प्रयत्न करती है, लेकिन इस सुंदरता में ग्रहण लगा देती है फटे होठ। फटे होठ के कारण कितनी भी सुंदर दिखने वाली स्त्री क्यों न हो, उसे शर्मिंदगी तथा हीन भावना का शिकार होना पड़ता है। आभा युक्त स्वस्थ होठ नारी के व्यक्तित्व को आकर्षक बनाने में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। आज हम इस वीडियो में होठ के फटने के कारण तथा उनकी उचित देखभाल के बारे में बताने जा रहे हैं, तो फिर इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। शरीर में विटामिन ए तथा विटामिन बी की कमी के कारण मुख्य रूप से होठ फटने लगते हैं। अधिक गर्मी, अत्यधिक सर्दी या अधिक बर्फ व पाला गिरने के कारणों से भी होठ फटने लगते हैं। ठंडी तेज हवाओं के असर से भी होठों में दरारें पड़ जाती हैं तथा उनसे खून रिसना प्रारंभ हो जाता है। अत्यधिक क्रीम, लिपस्टिक लगाने के कारण से भी होठों पर दरारें पड़ जाती हैं। अत्यधिक मात्रा में तली भुनी वस्तुओं को खाने एवं गरम-गरम भोजन करने से भी होठ फटते हैं। अत्यधिक धूम्रपान करने के कारण से भी होठ फटने लगते हैं तथा होठ का रंग काला हो जाता है। अगर आपके होठ भी फटते हों और वो बेजान सी दिख रही हो तो इस वीडियो में हमारे बताए गए उपायों को प्रयोग में लाकर अपने होठ को स्वस्थ व गुलाबी बना सकती हैं। सोयाबीन एवं विभिन्न दालों के सेवन करते रहने से होठ फटने से बचते हैं तथा होठों पर एक अलग ताजगी बनी रहती है। ग्लिसरीन में बराबर मात्रा में गुलाब जल मिलाकर होठों पर मलते रहने से होठ नहीं फटते हैं। खाने में अधिक हरी सब्जियों, मौसम के मुताबिक कुछ फल, दूध, शहद आदि लेते रहने से भी विटामिन ए, बी के कारण होठ फटते नहीं हैं। पाँच ग्राम बेसन, तीन ग्राम हल्दी एवं दस ग्राम गुलाब जल को मिलाकर अच्छी तरह से फेंटकर मलहम की तरह बना लें। रात को सोने से पहले इस लेप को होठों पर मल लेने से होठ नहीं फटते। फटे होठों पर ताजा लाल गुलाब की पत्तियों का रस रगड़ते रहने से होठ नहीं फटते। शहद की चार पांच बूंदों को लेकर उसमें दो तीन बूंद गर्म जल मिलाकर होठों पर मलते रहने से होठ फटते नहीं हैं। अगर फट गए हों तो उसे ठीक करने में भी यह बहुत लाभदायक होता है।
गर्म दूध की मलाई का लेप करने से भी कटे फटे होठ गुलाब की ताजी पंखुड़ियां की तरह खिल उठते हैं। रुई के फाहे में जैतून के तेल को भिगोकर हल्के हाथों से होठों पर मलते रहने से होठ खुरदुरे होने से बचते हैं तथा फटते नहीं हैं। तीस मिलीलीटर शहद में एक छोटा चम्मच ग्लिसरीन एवं जौ का पाउडर मिलाकर होठ पर लगाते रहने से वे फटते नहीं हैं, साथ ही मुलायम एवं चमकीले भी हो जाते हैं। गाजर एवं टमाटर के रस को बराबर मात्रा में मिलाकर उसे हल्का गर्म कर लें। जब वह ठंडा हो जाए तो फटे हुए होठों पर हल्के हाथों से लगा दें। दो दिनों में ही होठ मुलायम हो जाते हैं। सरसों का तेल, हल्दी पाउडर एवं कपूर मिलाकर पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को रात को सोने से पहले होठों पर अच्छी तरह लगाते रहने पर होठ फटते नहीं हैं। आज आपने जाना कि होठ के फटने पर क्या-क्या करना चाहिए ताकि होठों की सुंदरता बरकरार रखी जा सके। आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवश्य ही पसंद आया होगा। हमारे नए नए स्वास्थ्य और सौंदर्य संबंधी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नई नई जानकारियाँ आप तक पहुंचाते रहें। धन्यवाद।